हेलो, आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप Google Home Mini को Google Home app से कैसे लिंक करते हैं। इसके लिए Google Home app आपके मोबाइल पे होना ज़रूरी है, नहीं है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। Google Home ओपन करने के बाद आप डिवाइसेस पे क्लिक करिए। डिवाइसेस पे आपको दिखेंगे जो भी डिवाइसेस आपने अपने Google Home से लिंक किए हैं, जैसे कि मैंने कुछ कैमरास और एक स्पीकर लिंक किया हुआ है। अब यहाँ पे आप नए डिवाइसेस को भी ऐड कर सकते हैं। अभी हम अपने जो ऐड किया हुआ डिवाइस है डाइनिंग रूम स्पीकर, हम उस पर क्लिक करेंगे। वो पूछ रहा है कि ये डिवाइस कहाँ है। ये डिवाइस लिविंग रूम में रखा हुआ है, इसलिए मैं लिविंग रूम पे क्लिक करूँगा और नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद Google Home में से मेरे कुछ परमिशंस लेंगे, जैसे कि सर्विसेज वो ले सकते हैं या GoogleAssistant मेरी बातें सुन सकता है। इसको हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद GoogleAssistant कुछ देर के लिए आपकी सेटिंग्स को सेव करेगा। सेव होने के बाद आपको दिखेगा कि ये आपका वॉइस मैच ऑन करेगा और आपके सर्च रिजल्ट्स को ये मेक श्योर करेगा कि आप इस डिवाइस पे इनको ब्रॉडकास्ट कर सकें। अब आप नीचे दिए हुए एरो पे क्लिक करें और फिर कंटिन्यू पे टैप करें। कंटिन्यू पे टैप करने के बाद ये आपसे पूछेगा आप क्या-क्या करना चाहते हैं, जैसे कि आप म्यूज़िक सुनना चाहते हैं, मूवीज़ देखना चाहते हैं या फ्रेंड्स एंड फैमिली को कॉल करना चाहते हैं। यहाँ पे अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा और ये मुझे मेरे फेवरेट म्यूज़िक को सुनने के लिए पूछेगा, तो इसमें मैं अपने ऐप्स को सेलेक्ट कर सकता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट मेरा यूट्यूब म्यूज़िक ऐप है जिसको मैं सेलेक्ट करके नेक्स्ट करूँगा। अब ये मुझे पूछ रहा है कि मैं अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को कॉल करना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने पर ये मुझसे पूछेगा कि क्या मैं वॉइस कॉल्स कर सकता हूँ। मैं कंटिन्यू क्लिक करूँगा। कंटिन्यू क्लिक करने पर ये मेरे मोबाइल नंबर को दिखाएगा और यहाँ पे मैं उसे कंफर्म करूँगा। कंफर्म करने के लिए मैं नेक्स्ट बटन को दबाऊँगा और अगली स्क्रीन पे ये मुझे कुछ कॉन्टैक्ट्स ऐड करने के लिए बोलेगा। तो मैंने अपने फेवरेट कॉन्टैक्ट्स जो कि मेरे इमीडिएट मेंबर्स हैं फैमिली के, उनके डिटेल्स हैं, हम यहाँ पे और भी कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हैं। और अब ये हमें बता रहा है कि हमने क्या-क्या कॉन्फ़िगर किया है। तो हमने स्पीकर कॉन्फ़िगर किया है, हमने यूट्यूब म्यूज़िक कॉन्फ़िगर किया है और ये मेरे वाईफाई से कनेक्टेड है। और बस इसी के साथ मेरा डाइनिंग रूम स्पीकर अब तैयार है। यहाँ तैयार होने के बाद अब अगर मैं हे गूगल बोल के म्यूज़िक प्ले करना चाहूँ या उसका वॉल्यूम बढ़ाना घटाना चाहूँ, मैं वो सब कर सकता हूँ। मोर पे क्लिक करने पर मुझे ये पता चलेगा कि इसके आ, इससे ज़्यादा मैं और क्या चीज़ें कर सकता हूँ। जैसे कि मैं इसे जोक सुनाने के लिए बोल सकता हूँ या मैं उसे बोल सकता हूँ कि मुझे कल सुबह सात बजे उठाए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। Thank you.